तो हेलो गेमर्स, कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू Minecraft. तो गाइस यार आज की वीडियो में आपके लिए Minecraft का सबसे ज़्यादा Easiest Gold farm लेके आया हूँ। इस फार्म की खास बात यह है कि इस फार्म को बनाना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा गोल्ड भी मिलने वाला है। तो चलो यार फटाफट से इस फार्म को हम यहाँ पे बनाते हैं। तो गाइस इस फार्म को बनाने के लिए ये सब सामान लगने वाला है, बस ध्यान रखना है यहाँ पे ऑब्सीडियन है और ग्लास आप चाहो तो नॉर्मल वाले भी यूज कर सकते हो। तो गाइस सबसे पहले आप इस तरीके से यहाँ पे एक बिल्डिंग ब्लॉक को रखना, फिर यहाँ से नाइन ऑब्सीडियन को ले जाना, one two three four five six seven eight nine. फिर यहाँ पर एक और बिल्डिंग ब्लॉक को रखना, फिर यहाँ से भी नाइन ऑब्सीडियन को ले जाना, one two three eight nine. फिर यहाँ से एक और बिल्डिंग ब्लॉक को लगाना, फिर अब क्या करना है यहाँ से साइड में आना और यहाँ से भी नाइन ऑब्सीडियन को ले जाना, वन टू एट नाइन। फिर यहाँ से एक और बिल्डिंग ब्लॉक को लगा के इस पूरी लेयर को यहाँ से ऑब्सीडियन से कवर कर देना। तो ठीक है गाइस, अभी आपको पता करना है कि पिगलिन आपके यहाँ पे कहाँ पे स्पॉन होने वाले, तो उसके लिए सिंपली पोर्टल को एक्टिवेट करके बार बार डीएक्टिवेट करना, तो आपको पता चल जाएगा। ये देखो पिगलिन आपके इस साइड स्पॉन हो रहे हैं। अगर आपको ये पता करना है कि बिना पोर्टल तोड़े भाई कैसे पता करें, क्योंकि काफी ज्यादा लेंथी प्रोसेस होती है, तो वो तरीका भी मैं अभी आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, आपके पोर्टल के जस्ट सामने है ना, इस तरीके से देखो यहाँ पे पंपकिन को रख देना है। अभी आपका पंपकिन देखो इस साइड फेस कर रहा है, आपको ध्यान रखना है कि जो आपका पंपकिन का डॉट है ना वो इस तरफ फेस करना चाहिए जिस तरफ आपका पोर्टल है। तो यानी आपका पंपकिन का डॉट इस तरफ फेस कर रहा है, यानी आपके पिगलिन इस साइड स्पॉन हो रहे हैं। अगर सेम मैं पंपकिन उस तरफ रखता ना, तो ये देखो जिसका डॉट है वो अपोजिट साइड कर रहा है, यानी पिगलिन इस साइड स्पॉन नहीं हो रहे हैं। बस सिंपली आपको ध्यान रखना है जहां भी आप पोर्टल बनाओ ना, इस तरीके से पंपकिन को रख देना। उसका देखो एरो यानी इस तरफ आ रहा है, यानी पंपकिन पिगलिन आपकी इसी तरफ स्पॉन होने वाले हैं। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली आप इस पोर्टल को यहाँ पे डीएक्टिवेट कर देना और जिस साइड आपके पिगलिन यहाँ पे स्पॉन हो रहा है ना, सिंपली यहाँ से क्या करना है, इस तरीके से आपको देखो पोर्टल के थ्रू यहाँ पे इस तरीके से कैनाल बना देनी है। फिर सिंपली क्या करना, कहीं से भी यहाँ पे पानी को प्लेस कर देना। तो मैं यहाँ से पानी को प्लेस कर देता हूँ और फिर देखो यहाँ पे आके आपका पानी रुक जाएगा। फिर सिंपली यहाँ से देखो ट्वेंटी ब्लॉक आपको नीचे जाना है, तो one two three seventeen eighteen nineteen twenty. तो ठीक है गाइस, ट्वेंटी ब्लॉक नीचे आने के बाद सिंपली अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से देखो साइड से दो बिल्डिंग ब्लॉक यहाँ पे खोदना। फिर यहाँ पे इस तरीके से एक बिल्डिंग ब्लॉक को खोद के यहाँ पे देखो क्राउच होके क्राउच होके इस तरीके से यहाँ पे हॉपर को लगा देना है। फिर यहाँ से देखो गाइज आपको दो बिल्डिंग ब्लॉक इस तरीके से नीचे जाना है, इस वाले बिल्डिंग ब्लॉक को यहाँ से तोड़ना, यहाँ पर साइड में इस तरीके से एक चेस्ट को लगा देना। फिर साइड में इस तरीके से दो बिल्डिंग ब्लॉक को खोद के इस चेस्ट को यहाँ पे डबल चेस्ट में कर देना। फिर पीछे से भी आप इस तरीके से देखो एक रास्ता बना लेना ताकि आप यहाँ से बाहर वगैरह निकल सको। ठीक है, थोड़ा सा और पीछे मैं चला जाता हूँ। फिर यहाँ से सीधा ऊपर के लिए आप रास्ता बना लेना ताकि आप यहाँ से बाहर निकल सको। तो ये देखो गाइस, यहाँ तक मेरा बाहर निकलने का रास्ता बन गया। यहाँ पे बीच में थोड़ा बहुत पानी वगैरह आ रहा है तो इसको मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ सिंपली। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली आप यहाँ से ऊपर तक लैडर को लगा देना ताकि आप यहाँ से ऊपर इजीली चढ़ पाओ। अगर आप सर्वाइवल में तो आप क्या करना है, इस तरीके से ऊपर गड्ढा खोदना, लैडर लगाना, फिर ऊपर गड्ढा खोदना और इस तरीके से लैडर लगा के आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली मुझे क्या करना है, इस तरीके से देखो यहाँ पे मैं बिल्डिंग ब्लॉक को लगा देता हूँ ताकि मैं यहाँ से खड़ा हो सकूँ।
और सिंपली देखो ऊपर इस तरीके से एक बिल्डिंग ब्लॉक को लगाना और यहाँ पर देखो गाइज इस तरीके से एक ट्रैप डोर को लगा देना ताकि यहाँ से कोई भी मॉब वगैरह बाहर ना निकल सके। तो ठीक है गाइज, इतना होने के बाद आपको यहाँ से बाहर निकलना, जहाँ से आपका पानी बह रहा है ना इसके जस्ट अपोजिट साइड एक बिल्डिंग ब्लॉक को लगाया, फिर यहाँ पर इस तरीके से एक डिस्पेंसर को लगा देना जिसका फेस उस तरफ होना चाहिए। फिर सिंपली इस साइड आना है, यहाँ पे क्राउच होके देखो one two three four, four building block को लगाया। फिर आपको क्या करना है, इस तरीके से एक ऑब्जर्वर को यहाँ पे लगाए, देखो इसका रेड वाला टिप यहाँ पे होना चाहिए और उसका फेस इस तरफ होना चाहिए, और बाकी ऑब्जर्वर देखो इस तरीके से आपको इसके पीछे यहाँ पे लगा देना है। तो टोटल दो लगाने, मैंने गलती से तीन लगा दिए थे। फिर आपको देखो इस तरीके से इसको यहाँ पे पूरा कवर कर देना है जैसे मैं कवर कर रहा हूँ। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, इस तरीके से देखो यहाँ पे दो दो हाइट बिल्डिंग ब्लॉक आपको यहाँ पे देखो इस तरीके से लगा देना है। पूरे में चारों तरफ मत लगाना, बट यहाँ पे यहाँ यहाँ तक बस लगा देना आप इस तरीके से, दो यहाँ पे दो यहाँ पे। और फिर सिंपली यहाँ पे आपको तीन ट्रैप डोर को लगाना है और इनको इस तरीके से आप यहाँ पे ओपन कर देना है और सिंपली इन ट्रैप डोर के ऊपर भी इस तरीके से तीन बिल्डिंग ब्लॉक को लगा देना है। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से देखो यहाँ पे दो बिल्डिंग ब्लॉक आपने इस तरीके से यहाँ पे लगाए, दो बिल्डिंग ब्लॉक सिंपली इस तरीके से आपको यहाँ पे लगा देना है। और जो बीच का एरिया है ना इसको पूरी तरीके से यहाँ पे देखो आपको ग्लास से कवर कर देना है, दो हाइट ऊपर इसको भी ग्लास से पूरा कवर कर देना। फिर सिंपली इसके ऊपर अभी आपको यहाँ पे स्लैब को प्लेस कर देना है। तो मैं फटाफट से इसके ऊपर पूरे में स्लैब को लगा देता हूँ। तो ठीक है गाइस, इतना होने के बाद सिंपली अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे पीछे जाना है और यहाँ पर देखो गाइस आपको जो बीच वाला ब्लॉक है ना यहाँ पे देखो इस तरीके से लावा को प्लेस कर देना है। और सिंपली देखो अभी आपका पोर्टल भी एक्टिवेट हो गया और सिंपली यहाँ पे जो आपका डिस्पेंसर है इसके अंदर यहाँ पे एक वाटर बकेट को प्लेस कर देना है। ये लो आपका पोर्टल यहाँ पे देखना बार बार एक्टिवेट डीएक्टिवेट होगा और यहाँ पे देखो पिगलिन वगैरह भी स्पॉन होना चालू हो गए हैं और अभी नीचे जाके सिंपली यहाँ पे मरने लगेंगे। ये देखो गाइस कितना ज्यादा यहाँ पे पिगलिन स्पॉन हो रहा है यार। अभी ये देखो स्पॉन होते ही जा रहा है, स्पॉन होते ही जा रहा है यार यहाँ पे। गाइस इतना होने के बाद सिंपली अभी आपको अपने नीचे किलिंग चैम्बर में आना है। और गाइस अगर आपके पास लूटिंग थ्री की शॉर्ट है तो फिर आपके लिए काफी ज्यादा अच्छी बात है क्योंकि आपको यहाँ पे काफी ज्यादा लूट मिलने वाली है। ये देखो वन किल शॉट हो जाती है, एक बार में सीधा यहाँ पे मर जाते हैं। और सिंपली आप इसको यहाँ पे बंद भी कर सकते हो, बट अगर आपके पास लूटिंग थ्री के शॉट नहीं है तो सिंपली आप नॉर्मल शॉट से भी किल कर सकते हो, बस थोड़ा सा आपको लूट यहाँ पे कम मिलेगी। और हाँ गाइज आपका यहाँ से सामान बाहर निकल रहा है तो उसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गई, इस वाले ट्रैप डोर को आपको नीचे तरफ यहाँ पे लगाना था, मैंने थोड़ा सा गलती से ऊपर तरफ इसको लगा दिया। अभी आपकी लूट यहाँ से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी। और हाँ गाइज अगर आप इस फार्म को बंद करना चाहते हो तो यहाँ पर एक लीवर को लगा देना और इसको इस तरीके से सिंपली ऑन कर देना, तो आपका यहाँ पे फार्म बंद हो जाएगा। और जब भी आपको फार्म ऑन करना है तो सिंपली इस लीवर को ऊपर कर देना और आपका फार्म यहाँ पे ऑन हो जाएगा। तो अगर आपको ये वाला फार्म यहाँ पे अच्छा लगा तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।